तो कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर तीन तरह के मोड दिए हुए हैं। एक मिलेगा आपको इस ट्रैक्टर में इको का मोड, दूसरा मिलेगा आपको इको प्लस, और साथ ही साथ जो है आप देखिए ये रहा इको और ये रहा इसका पावर मोड और ये रहा इको प्लस। कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर को तीन तरह के मोड के साथ में लॉन्च किया है, जिससे आप इस ट्रैक्टर को 45 एच पी, 55 एच पी और साथ में पैंसठ हॉर्स पावर तीन तरह के मोड के साथ में जो है इस ट्रैक्टर को ड्राइव कर पाएंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस ट्रैक्टर का पूरा फुल डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों ये है न्यू हॉलैंड कंपनी की तरफ से आने वाला न्यू हॉलैंड का छप्पन बीस C R D I T X four wheel drive. दोस्तों कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर को इंडिया में recently C R D I engine के साथ में लॉन्च किया है। और दोस्तों कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर बहुत सारे शानदार फीचर्स जो है अब इसके ट्रैक्टर के अंदर ऑफर किए हुए हैं। दोस्तों चलिए बात करते हैं सबसे पहले हम इस ट्रैक्टर के इंजन के बारे में और तीन तरह के जो मोड आते हैं उसमें कंपनी ने जो है इसके अंदर क्या खास दिया है। उससे पहले आप इस ट्रैक्टर का पूरा लुक देख लीजिए, जहां पर कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर का कलर ग्राफिक्स जो है थोड़ा सा चेंज किया हुआ है। न्यू हॉलैंड की जो बैजिंग है अब आपको इस ट्रैक्टर में थ्री डी में देखने के लिए मिलेगी। टी एक्स की भी जो बैजिंग है थ्री डी में देखने के लिए मिलेगी। छप्पन बीस प्लस की जो है बैजिंग भी आपको इस ट्रैक्टर में थ्री डी के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर बहुत सारी खूबियां हैं। मुझे पर्सनली इस ट्रैक्टर के अंदर लगे तीन तरह के जो मोड हैं कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर किए हुए हैं वो बहुत शानदार लगे। दोस्तों इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होगा, आइए मैं आपको इस ट्रैक्टर को स्टार्ट करके सुनाता हूँ, है ना, ताकि आपको भी पता चले कि ये जो तीन तरह के मोड हैं किस तरीके से वर्क करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इस ट्रैक्टर का इंजन वर्क करेंगे, चालू कर लेते हैं, सॉरी, ये देखिए, है ना। अब मैं इस ट्रैक्टर के इंजन आरपीएम 1500 में सेट कर लेता हूँ। ये दोस्तों मैंने इसके कर लिए साढ़े पंद्रह, सोलह सौ में इसके आरपीएम सेट। अब देखिए मैं इसको जो है इको मोड में लगाता हूँ, इसका साउंड चेंज हो गया। ये पावर मोड देखिए डिस्प्ले भी होता है, यहाँ पर पावर मोड लगा है, इको मोड लगा है, ये डिस्प्ले भी होता है। अब मैं इसका इको प्लस मोड लगाता हूँ, ये साउंड चेंज हो गया। तो कंपनी ने जो है दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर तीन तरह के मोड दिए हुए हैं। एक है आपको मिलेगा इसमें इको का मोड, दूसरा मिलेगा आपको इको प्लस और तीसरा मिलेगा पावर प्लस का मोड, जिससे जो है दोस्तों आप इस ट्रैक्टर को 45 हॉर्स पावर, 55 हॉर्स पावर और 65 हॉर्स पावर के चल में चला सकेंगे। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, भारत का एकमात्र ये ट्रैक्टर ऐसा है जिसमें आपको पैंसठ एचपी के साथ में चौंसठ एचपी की पीडीयू पावर देखने के लिए मिल जाती है। दोस्तों दूसरी बात करें इस ट्रैक्टर में गियर, गियर में क्या खास है, कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर गियर में यहाँ पर आप देखिए इस कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में लो हाई मीडियम का गियर दे दिया है। पहले इसमें मीडियम नहीं आता था, बट कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर मीडियम गियर दे दिया है, जिससे अब आप आपको इस ट्रैक्टर में 12 फॉरवर्ड चार reverse fully side shift Synchromax gear box देखने के लिए मिलेगा, जिसके अंदर आपको 16 गियर स्पीड देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का लीवर दिया हुआ है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व को ऑपरेट कर पाएंगे। यहाँ पर जो है कंपनी ने डीसी पीसी लीवर दिए हुए हैं। साथ ही साथ लिफ्टोमेटिक का ऑप्शन भी कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर किया हुआ है, जिससे आप सेपरेट नेट सेट करके जो है लिफ्टोमेटिक फीचर्स का मजा ले सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ जो ब्रेक है आपको इस ट्रैक्टर में ऑयल इमर्स ब्रेक मिलने वाले हैं। ड्राइवर के लेफ्ट तरफ यदि हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में लो हाई मीडियम का गियर दिया हुआ है। पीटीयू के अंदर जो है आपको इस ट्रैक्टर में सेपरेट लीवर देखने के लिए मिलता है इंडिपेंडेंट, और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में टैप ट्रांसमिशन की सेपरेट क्लच देखने के लिए मिलती है। साथ ही साथ पीटीयू का यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में सेपरेट लीवर दिया हुआ है। ये पीटीयू का क्लच हो गया किसान भाइयों। और यहाँ पर जो है ये ट्रैक्टर है फोर व्हील ड्राइव, है ना, फोर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है, तो फोर व्हील ड्राइव का जो है लीवर मिल जाता है। यहाँ पर जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है कंपनी ने इस ट्रैक्टर में सड़सठ लीटर की, है ना, सड़सठ लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो है ऑफर की हुई है। और इस ट्रैक्टर में मोबाइल चार्जिंग जैसी कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर मोबाइल चार्जिंग कनेक्टिविटी भी कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर कराई हुई है। साथ ही साथ कंफर्ट को लेके बात करें तो यहाँ पर आप इस ट्रैक्टर की सीट देखो दोस्तों, कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में साइड कुशन भी जो है ऑफर कर दिया है, फॉर है ना, हैंड रेस्ट बोल दो, आर्म रेस्ट बोल दो, यहाँ से जो आपको कंफर्ट मिलेगा वो बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर कंपनी ने ये देखिए लेदर जो है कंपनी ने इसमें मैट फिनिश का उपयोग किया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर का कंफर्ट बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस हो चुका है। और यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर पंप कंपनी ने लगाए हुए हैं, चौवन लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल कम की सप्लाई करने वाले कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर डबल पंप लगाए हुए हैं। यहाँ पर यदि हम बात करें दोस्तों इस ट्रैक्टर को इंजन को लेके, है ना, मैं आपको जो है इस ट्रैक्टर का इंजन दिखाता हूँ। ये रहा इसका सिंगल पीस, बोनट खोल लिया और यहाँ से जो है इसके ये रहा होल्डर, है ना, तो कर लिया मैंने इसको होल्ड। अभी आप ये देखिए इस ट्रैक्टर का जो इंजन है कंपनी ने कितना ज़्यादा हाई टेक कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर जो है कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर Crdi engine लगा के दिया हुआ है, टर्बो लगा हुआ है, ये आप देखिए टर्बो लगा हुआ है। इस ट्रैक्टर में जो है आपको पैंसठ हॉर्स पावर का इंजन मिलता है, जो कि 540 से लेके 2500 रेटेड आरपीएम तक वर्क करता है। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर का जो इंजन है लगभग लगभग बात करें दो सौ पैंसठ न्यूटन मीटर तक की टॉर्क प्रोड्यूस करता है। और दोस्तों यहाँ पर कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में कंपनी फीटेड जो है आपको इस ट्रैक्टर में है, हैवी ड्यूटी कंपनी फीटेड देखने के लिए मिल जाती है। फ्रंट में यदि हम बात करें दोस्तों, यहाँ पर कंपनी जो है इस ट्रैक्टर के अंदर तीन तरह के कूलेंट सिस्टम ऑफर करती है। एक है डीजल कूलेंट, दूसरा मिलेगा इंटर कूलेंट और तीसरा मिलेगा रेडिएटर। ठीक है, डीजल कूलेंट से डीजल ठंडा रहता है, इंटर कूलेंट से इस ट्रैक्टर की पूरी ट्रांसमिशन ऑयल मान लो इंजन ऑयल जो है ठंडा रहेगा और रेडिएटर लगा हुआ है इंजन को ठंडा करने के लिए। इस ट्रैक्टर में फोर व्हील ड्राइव की जो शाफ्ट है कंपनी ने हब रिडक्शन वाली लगाई हुई है, heavy duty non adjustable straight forward cross वाली। साथ ही साथ फ्रंट में जो बम्पर है यहाँ पर आपको 200 केजी का फ्रंट बम्पर मिलेगा, यानी कि दो कुंटल का। और यहाँ पर जो है आपको कंपनी ने साइड गार्ड भी जो है इसके अंदर लगा के दिए हुए हैं, जिससे कीचड़ कंकड़ पत्थर जो है आपके किसान तक के पैरों में ना पहुँच पाए। और यहाँ पर भी कंपनी ने हीट गार्ड भी लगाया हुआ है, जिससे इंजन से निकलने वाली गर्म हवा साथ ही में बरसात के दिनों का पानी जो है अंदर नहीं जा पाएगा। साथ ही साथ बात करें दोस्तों इस ट्रैक्टर में टायर को लेके, तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में गुडईयर का टायर देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही इस ट्रैक्टर में टायर साइज के अंदर बात करें तो अगला टायर जो है आपको इस ट्रैक्टर में ग्यारह बीस चौबीस का देखने के लिए मिलेगा। और पिछले टायर के अंदर बात करें तो यहाँ पर भी कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर गुडईयर का टायर ऑफर किया हुआ है, जो कि सोलह नौ तीस टायर साइज के साथ में आता है। साथ ही साथ कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर की राउंडिंग को कम करने के लिए पिछले में जो है आप डिस्क लगाई हुई है, जिसमें आपको 50 केजी की एक्स्ट्रा डिस्क देखने के लिए मिलेगी, जिससे इस ट्रैक्टर की जो राउंडिंग है बहुत ही ज़्यादा लेस देन हो जाती है। और यहाँ पर फुट स्टेपर कंपनी ने जो है डबल स्टेप बार लगाए हुए हैं, जिससे इस ट्रैक्टर के प्लेटफॉर्म में चढ़ना उतरना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। सड़सठ लीटर की जो है आपको इस ट्रैक्टर में फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिलती है। और यहाँ पर जो स्टेयरिंग है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में वही जो कि पहले से आती थी इस ट्रैक्टर छप्पन बीस में, single acting hydraulic power steering, वही पावर स्टीयरिंग देखने के लिए मिल जाती है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम आए हुए हैं New Holland Shriram tractors agency, जो कि जबलपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। और यहाँ पर न्यू हॉलैंड कंपनी की तरफ से आने वाले हर एक लेटेस्ट मॉडल जो है देखने के लिए मिल जाते हैं। चलिए ले चलते हैं पीछे की तरफ, तो यहाँ और भी ज़्यादा बात करेंगे पिछले हिस्से में मिलने वाले फीचर्स की। तो पिछले हिस्से में कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में ज़रूरत के सारे जो है अपग्रेडेड फीचर्स दिए हुए हैं, जैसे कि आपको जो है डबल डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व इस ट्रैक्टर में पहले से ही मिलता था, वही कंपनी ने दिया हुआ है। टॉपलिंग के अंदर एक पॉइंट मिलता था, जो कि अभी कंपनी ने तीन पॉइंट दे दिए हैं, टोटल एक लॉक है, जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में देखने के लिए मिलेंगे। पीडीयू पावर की बात करें, ये ट्रैक्टर आता है पैंसठ हॉर्स पावर के साथ में, इस ट्रैक्टर में मिलता है चौंसठ हॉर्स पावर का पीडीयू।
साथ ही साथ लिफ्टिंग कैपेसिटी जो है आपको इस ट्रैक्टर में 2500 केजी की क्षमता वाली देखने के लिए मिलेगी। और यहाँ जो फुट टूल बॉक्स है कंपनी ने फाइबर का दिया हुआ है, जिसमें आप टूल वगैरह स्टोरेज करके रख पाएंगे और दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में ऑफर किया हुआ है। और वारंटी की यदि हम बात करें तो सिक्स ईयर की टी वारंटी जो है आपको इस ट्रैक्टर में देखने के लिए मिल जाएगी, है ना। तो दोस्तों ऐसे जो है इस ट्रैक्टर में बहुत ही शानदार शानदार एक से एक कंपनी ने जो है फीचर्स उपलब्ध कराए हुए हैं, जिससे अब ये जो ट्रैक्टर है सबसे अलग और शानदार जो है परफॉर्मेंस और टॉर्क कह देना चाहिए वो रखता है। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।